राधे राधे फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे सहजन की सब्ज़ी। सहजन की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने करीब करीब एक किलो सहजन लिया हुआ है और ये पतले पतले सहजन है, इसे हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कर लिया है। देखिए इसके हमने इतने बड़े बड़े टुकड़े किए हैं, ये काफ़ी लंबे होते हैं लेकिन हमने इसे कट कर लिया है और कहीं कहीं इसे मुनगा भी बोलते हैं। तो हमने इसे बनाने के लिए करीब करीब दो बड़े प्याज लिए हैं, दस पंद्रह हरी मिर्च है और इतना लहसुन और ये मैंने अदरक लिया हुआ है और ये हल्दी और ये गरम मसाला ले लिया हुआ है। और इन सब चीज़ों का हम पेस्ट बना लेंगे, अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट बनाएँगे और ये प्याज हमने तड़के के लिए लिया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब सब्ज़ी बनाने की तैयारी करते हैं। ये देखिए, ये हमारा पेस्ट भी बन गया है अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का और ये प्याज का पेस्ट बन गया है। तो अब हम सब्ज़ी बनाते हैं। सब्ज़ी बनाने के लिए हमने कढ़ाई में ऑयल ले लिया है। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें प्याज ऐड कर दिया है। अब हम इसमें प्याज का तड़का देंगे। प्याज हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है और अब हम इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। और ये पेस्ट ऐड करने के बाद अब हम इन्हें एक दो मिनट तक भुनेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का। और अब हम इसमें प्याज, जो हमने प्याज की प्यूरी बनाई है, अब उसे ऐड करेंगे। प्यूरी ऐड करने के बाद अब हम इसे थोड़ी देर और भुनेंगे ताकि प्याज का भी कच्चापन निकल जाए। और अब हम इसमें गरम मसाला और हल्दी ऐड करेंगे। अब हम इसे और भी भुनेंगे ताकि ये मसाले सारे अच्छे से भुन जाए। सारे मसाले अच्छे भुनने के बाद जो है हम इसमें सब्ज़ियाँ ऐड करेंगे, लेकिन मसाले हम इसे काफ़ी देर तक भूनेंगे। जब तक कि ये मसाला ऑयल ना रिलीज़ कर दे, तब तक हम मसाले को भुनेंगे। और इसमें अब हम नमक ऐड कर रहे हैं। नमक स्वाद अनुसार ऐड कीजिएगा आप। और हमने जो है करीब करीब ज़्यादा सब्ज़ियाँ बनाई हैं, इसीलिए हम अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर रहे हैं इसमें। और नमक ऐड करने के बाद अब हम इसे थोड़ी देर तक और भूनेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले लगभग लगभग भून चुके हैं और इसे हम दो मिनट अभी और भूनेंगे।
हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दे रहे हैं क्योंकि पानी ऐड करने के बाद जो ये मसाला नीचे लग रहा है ना, वो लगेगा नहीं और मसाला भी अच्छे से भुन जाएगा। तो फ्रेंड्स, सारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके सहजन को ऐड करेंगे। ये देखिए, मसाले ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। अब इसमें हमने सहजन धीरे धीरे ऐड करेंगे। सहजन को हम थोड़ा थोड़ा मिक्स करेंगे ताकि पूरा सहजन जो है सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो जाए। आप इसे मुनगा भी बोल सकते हैं। ये देखिए, हमने सारे सहजन को अच्छे से मिक्स कर दिया है, सहजन मिक्स हो गए हैं। और अब हम इसे थोड़ी देर तक और भुनेंगे। फ्रेंड्स, आप इसमें आलू भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि कुछ लोगों को आलू भी इसके साथ बहुत पसंद होता है। हमारे घर में लोग इसके साथ आलू भी खाते हैं, इसीलिए हम इसमें चार मीडियम साइज़ के आलू ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमने इसमें कट किए हुए आलू को ऐड कर दिया है और आलू ऐड करने के बाद अब हम इसे थोड़ी देर तक और भूनेंगे ताकि पूरा मसाला सब्जियों में एक दूसरे में मिक्स हो जाए और सब मसाला भी अच्छे से भुन जाएगा और हमारी सब्ज़ी भी अच्छे से तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, सहजन की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है। आप इसे पराठा के साथ और रोटी के साथ खा सकते हैं क्योंकि ये अभी जो है पतले पतले वाले सहजन हैं, ये मोटे वाले नहीं हैं। मोटे वाले क्या होते हैं, लोग उसे खाते नहीं हैं और उसे बस उसका मसाला चूस के और फेंक देते हैं। और ये लेकिन पतले पतले हैं, इसे लोग पूरा खा जाते हैं। अभी तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, सारी सब्ज़ियाँ एकदम से भून गई हैं और अब हम इसमें पानी भी ऐड कर दिए हैं। पानी ऐड करने के बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। हमने करीब करीब इसमें एक गिलास पानी डाला हुआ है और हम इसे दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे और बीच बीच में इसे देखते रहेंगे। फ्रेंड्स, करीब करीब दस मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ियाँ लगभग पक चुकी हैं और अब हम इसे दो मिनट के लिए और छोड़ देंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, लगभग लगभग सब्ज़ियाँ हो चुकी हैं और देखने में भी बहुत टेस्टी और स्वादिष्ट लग रहा है। और अब हम इसे एक बाउल में निकालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, सब्ज़ियाँ कितनी टेस्टी और स्वादिष्ट लग रही हैं। और अब हम इसे हरी धनिया से गार्निशिंग कर देंगे। फ्रेंड्स, आग आपको मेरा चैनल कैसा लगा और ये सब्ज़ियाँ आपको मेरी कैसी लगी, लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।